देश की विश्व विद्याले परिक्षाओं पर कोई अंतरिम रोक लगाने का आदेश देने से सुप्रिम कोट ने मना कर दिया है कोट ने मामले में केंद्रिय ग्रिह मंत्राले से जवाब मागा है और सुनवाई को 10 अगस्त के लिए टाल दिया है UGC के लिए पेश हुए सॉलिसिटर जनरल की दर्खवास्त पर सुप्रिम कोट ने ये भी साफ किया है कि उसके पास मामला सुनवाई के लिए आ जाने का ये मतलब नहीं है कि अब परिक्षाओं पर रोक लगनी तै हो गई है इसलिए जो चात्र परिक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं वो अपने तैयारी जारी रखें काईदा कानून के इस वीडियो में देश के लाखो कौलेज चात्रों की दिलचस्पी वाले इसी खबर की बात इसी विशे पर अपने पिछले वीडियो में हम आपको ये बता चुके हैं कि इस मसले पर प्रणीत समेत 31 शात्रों जो की अलग-अलग विश्विद्याले के हैं यश्दुबे नाम के कानून के शात्र शिव सेना की युवा एकाई युवा शेना के अध्यक्ष आदित्य ठाकरे समेत कई लोगों ने याचिकाएं दाखिल की हैं पश्चिम बंगाल के कॉलेज शिक्षकों की एक संस्था ने भी मामले में याचिका दाखिल की हैं इन सभी याचिकाओं में 6 जुलाई को जारी UGC के उन गाइडलाइन्स का विरोध किया गया है उन्हें गलत बताया गया है जिनमें देश के विश्व विद्यालेयों से 30 सितंबर तक अंतिम वर्ष की परिक्षा का आयोजन कर लेने के लिए कहा गया था इन याचिकाओं में कहा गय पिछली सुनवाई में UGC से इस मसले पर जवाब मांगा था UGC ने हलफ नामा दायर कर ये बताया कोट को कि उसने जो फैसला लिया है परिक्षाओं के आयोजन का वो छात्रों के हित में ही लिया गया है ऑनलाइन परिक्षा का विकल्फ है चात्रों के लिए और जो पिदारी से काम किया जाएगा लेकिन परिक्षाओं का आयोजन होना चाहिए आज इस मसले पर सुनवाई के दोरान याचिका करता पक्ष की तरप से दलीलों की कमांद सबाली वरिष्ट वकील अभिशेक मनु सिंग्वी ने जो की यश्दुबे नाम के याचिका करता के लि उन्हें भी बिना कोई विचार किये दाखिल कर दिया है सुप्रिम कोट में क्योंकि देश में लोग हजारों की संख्या में रोज कोरोना से संक्रमित हो रहे हैं 16 लाक के करीब कोरोना के मामले जा पहुँचे हैं ऐसे में ये परिक्षाओं नहीं हो सकती हैं अगर कॉलेज की परिक्षाओं का आयोजन नहीं हुआ तो कोई आसमान नहीं तूट पड़ेगा इस पर जज़ों ने कहा कि छात्रों को ओफलाइन और ओनलाइन दोनों तरीके से परिक्षा का विकल्प दिया जा रहा है सिंग्वी की दलील थी कि कई विश्विद्याले ऐस जो ओनलाइन परिक्षा नहीं करा सकते हैं अगर वो ओफलाइन परिक्षा कराते हैं तो स्थानिय हालात और बिमारी के चलते बहुत से चात्र परिक्षा में शामिल नहीं हो पाएंगे हाला कि यूजी सी ये कह रहा है कि उन चात्रों को बाद में परिक्षा देने का विकल् लेकिन इन बातों से सिर्फ ब्रहम फैलेगा ब्रहम बढ़ेगा शात्रों के बीच में इसलिए बहतर है कि परिक्षाओं का आयोजन रोक दिया जाए सुप्रिम कोट UGC की गाइडलाइन्स को रद्ध करार दे और जिस तरह से CBSC के मामले में एवरेज मार्किंग के जरिये रि कोरोना को लेकर 20 जुलाई को केंद्रिय ग्रीम अंतराले ने नए निर्देश जारी किये हैं जिनमें अभी भी लोगों के एक जगा जमा होने स्कूल कॉलेजों को खोलने जैसी बातों पर रोक की बात कही गई है एक याचिका करता ने कोर्ट को बताया कि माहराश्ट्र में राज्य डिजास्टर मैनेजमेंट कमिटी ने भी नए निर्देश जारी किये हैं और स्कूल कॉलेजों को नहीं खोलने की बात कही है सुप्रिम कोर्ट ने कहा कि मामले में केंद्रिय ग्री मंत्राले अपना रुख स्पष्ट करें और महराश्ट्र में राज्य डिजास्टर मैनेजमेंट कमिटी की तरफ से जो निर्देश जारी किये गए हैं उन्हें भी रिकॉर्ट पर रखा जाए हम सभी बातों को देखने के बाद आगे मामले पर कोई फैसला लेंगे याचिका करताओं ने कोर्ट से ये दरखवास्त की कि वो फिलहाल अंतरिम रोक लगा दे देश में जो परिक्षाएं चल रही हैं या जो होने वाली हैं उनपर कोर्ट ने कहा कि नहीं ये मामला अंतरिम आदेश का नहीं है हम विस्तरित सुनवाई के बाद ही कोई आदेश देंगे योजिसी की तरब से पेश सॉलिसिटर जनरल तुशार महता ने कहा कि जब कोड ने आगे विस्तरित सुनवाई की बात कही है तो ये बिलकुल साफ कर दिया जाए क्योंकि कई छात्रों को ये भ्रम होगा कि सुप्रिम कोड में चुकी सुनवाई चल रही है ऐसे में परिक्षा नहीं दिया जा रहा है और मामले में विस्तर से सुनवाई के बाद ही कोई आदेश दिया जाएगा एक याचिका करता के लिए पेश वकील अलग आलोक श्रिवास्तव ने कोड से एक अलग से दर्खवास्त की उन्होंने कहा कि असम और बिहार के बहुत सारे इलाके बाढ़ ग्रस्त हैं कम से कम वहाँ पर विश्विद्याले परिक्षाओं को रोकने का अंतरिम आदेश सुप्रिम कोड दे दे लेकिन कोड ने इस मांग पर भी कोई आदेश देने से मना कर दिया है तो 10 अगस्त को सुप्रिम कोड मामले पर आगे की सुनवाई करेगा तब ही ये तै होगा कि विश्विद्यालेयों में अंतिम वर्ष की जो परिक्षाओं हो रही हैं या आगे होने वाली हैं वो जारी रहेंगी या वो निरस्त कर दी जाएंगी ABP News आपको रखे आगे